हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। और आज हम मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति, प्राकृतिक प्रभाग के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले इसका पहला पार्ट बना दिया गया है, इसका सेकंड पार्ट है। और ये सारे क्वेश्चन जितने भी मध्य प्रदेश के एग्जाम हुए हैं उनमें पूछे गए हैं और आगे भी इनसे पूछे जाने की संभावना है। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, मध्य प्रदेश का दूसरा उच्चतम स्थान कौन सा है? पचमढ़ी, चौरागढ़, मार्गी या बड़ा तालाब? तो इसका करेक्ट आंसर है चौरागढ़। जो चौरागढ़ की चौरागढ़ की चोटी है वो कितनी है? 1326 मीटर की है। ओके, 1326 याद रखना है इसकी। तो ये सेकंड नंबर की है और पहले नंबर की कौन सी है? धूपगढ़। धूपगढ़ की धूपगढ़ की है वो कितनी है? 1350 मीटर की, 1350 मीटर की है। तो प्रथम स्थान यानी कि मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ की, सेकंड नंबर की चौरागढ़ की। और ये होशंगा होशंगाबाद के पचमढ़ी में ही आते हैं ये दोनों चोटियाँ, ठीक है, याद रखना। अगर बड़ा तालाब की बात कर लें तो इसको भोज ताल के नाम से भी जाना जाता है, भोज ताल के नाम से भी जाना जाता है और ये भोपाल में है। ओके, यानी कि सबसे बड़ा तालाब बोला जाए तो ये बड़ा तालाब के नाम से, इसीलिए लार्ज लेक भी बोलते हैं इसको, या बड़ा तालाब के नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, मध्य प्रदेश की ग्रीष्मकाल राजधानी किसे कहा गया है? तो वो कहा गया है पचमढ़ी को, इसका करेक्ट आंसर है। पचमढ़ी अपने आप में हिल स्टेशन है, यहाँ पे दो ऊंची ऊंची चोटी पाई जाती है मध्य प्रदेश की। और ये जो मांडू है, मांडू बारह दरवाजे के लिए बहुत फेमस है अपने आप में। नेक्स्ट है ओंकारेश्वर। ओंकारेश्वर बारह ज्योतिर्लिंगों के, यानी कि जो बारहवें नंबर के जो ज्योतिर्लिंग हैं उनके लिए फेमस है, जो खंडवा में है। अनुपमपुर, ये ये अनुपमपुर में है अमरकंटक, ठीक है। तो ये इसके इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पे अगर ओंकारेश्वर की बात की जाए तो यहाँ पे जो नदी है जिसमें जो पत्थर रहते हैं तो वो अपने आप में शिवलिंग माने जाते हैं। और उनकी विशेषता यह है कि आप अगर उनको लेकर आओगे तो उनकी प्राण प्रतिष्ठा कराने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप में पूर्ण माने जाते हैं। तो ये इसलिए भी बहुत फेमस है और बारह बारह ज्योतिर्लिंग भी यहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? जो मैंने आपको बता दिया धूपगढ़ की चोटी है और ये 1350 मीटर की है, सबसे ऊंची पूछी जाए, ठीक है। और ये पचमढ़ी के अंदर ही आती है। चौरा चौरागढ़ की है सेकंड नंबर की। भीम वाटिका है जो रायसेन जिले में आती हैं, ये अपने आप में बहुत फेमस हैं, जिनको सभी लोग जानते हैं इनके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की आज़ादी के बाद अब मध्य मध्य प्रांत की राजधानी क्या थी? यानी कि भारत की जो आज़ादी हुई उसके बाद मध्य प्रांत की जो राजधानी, मैंने आपको इससे पहले पार्ट में बता दिया है कि आज़ादी के बाद मध्य प्रदेश जैसा कोई नाम नहीं था अपने मध्य प्रदेश का, तो इसको पार्टों में डिवाइड किया गया था, part A, part B, part C और पार्ट सी नाम से फिर से भोपाल, ऐसे इस तरीके से इनको बांटा गया था। तो जो पार्ट ए था, पार्ट ए की जो राजधानी थी वो कौन सी थी? नागपुर। और उस पार्ट ए को किसके नाम से जाना जाता था? मध्य प्रांत के नाम से जाना जाता था। तो नागपुर अपने आप में बहुत फेमस है। नागपुर को कौन संतरों की नगरी बोला जाता है, संत संतरों की नगरी, संतरों की नगरी बोला जाता है नागपुर को। और यहाँ पे यहाँ के जो संतरे हैं इनको जीआई जीआई टैग मिला हुआ है, ठीक है। जीआई टैग किसके लिए मिला है? संतरों के लिए मिला है, तो ये नागपुर इसलिए फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आप इंदौर के बारे में जानते ही हो, इंदौर क्या है, इसको मिनी मुंबई के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मार्बल रॉक निम्नलिखित शहरों में से किसके पास है? नीमच के पास, ओरछा के पास, जबलपुर या पचमढ़ी। तो जितने भी अगर खनिजों की बात की जाए, वहाँ पे मार्बल, संगमरमर इस तरीके आ जाते हैं, तो वो ज़्यादातर जबलपुर संभाग है ना, जबलपुर संभाग के जितने भी ज़िले हैं उनके अंदर अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो उनमें से ही उसका आंसर है, इतना याद रख लेना। तो मार्बल पूछा गया है तो इसका करेक्ट आंसर जबलपुर है, क्योंकि और कुछ पूछा नहीं गया है। ओरछा की बात करें, ये पर्यटक स्थल है, पचमढ़ी भी हिल स्टेशन है अपने आप में। और नीमच के बारे में तो आपको मैंने उसमें बता दिया है, अफीम के लिए फेमस है नीमच, बहुत सारे पॉइंट वहाँ डिस्कस किए गए हैं इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। संगमरमर की चट्टानें डॉट डॉट शहर में पाई जाती हैं, पचमढ़ी में, बालाघाट में, जबलपुर में या सागर में। तो मैंने क्या बताया था, संगमरमर, मार्मर, चूना पत्थर, जो कटनी चूना पत्थर की नगरी के नाम से जाना जाता है, तो ये जबलपुर इसके लिए फेमस है। जबलपुर को सांस्कृतिक नगरी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये अपने आप में अगर खनिजों के बारे में आ जाए तो इसका करेक्ट आंसर जबलपुर होगा, और बाकी का नहीं हो तो मतलब यहाँ पे जितने भी जिले हैं वहाँ स्पेसिफाई करके दे दिया जाएगा, तो उसका आंसर वही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रीवा पन्ना को डॉट डॉट के नाम से जाना जाता है, बिंद का पठार, भांडेर का पठार, सतपुड़ा का पठार, मालवा का पठार। तो याद रखना, मैंने बताया ना था पहले मध्य प्रदेश को आज़ादी के बाद इन पार्टों में बांटा गया था, चार पार्टों में बांटा गया था। पार्ट ए को मध्य प्रांत बोला जाता था, जिसकी राजधानी नागपुर हुआ करती थी। पार्ट बी को क्या बोला जाता था? पार्ट बी को मध्य भारत बोला जाता था, और जिसके मुख्य प्रदेश कौन थे? मध्य प्रदेश, ग्वालियर और इंदौर हुआ करते थे, ग्वालियर और इंदौर हुआ करते। और पार्ट सी का रीवा था, जिसे बिंद प्रदेश बोला जाता था। क्या बोला जाता था? बिंद प्रदेश। और पार्ट सी यानी कि जिसे भोपाल बोला जाता था। पार्ट सी में रीवा भी आ जाता है और पार्ट सी में भोपाल भी आता है। तो इस प्रकार से चार डिस्ट्रीब्यूशन किए गए थे। तो याद रखना कि जो बिंद प्रदेश था, जो रीवा आता था, तो इसको रीवा नगरी या बिंद पठारी प्रदेश भी बोला जाता है इसको। तो किसको बोला जाता है? रीवा पन्ना को बोला जाता है, और उसी के नाम से बिंद पठार के नाम से इसको जाना जाता है, या बिंद पठारी क्षेत्र के नाम से इसको जाना जाता है। और ये मालवा से, मालवा के उत्तर और पूर्वी भाग से क्या हुआ है, ये अड़ा हुआ है। तो याद रखना ये जो बिंद पठार है या रीवा पन्ना है, मालवा के उत्तर पूर्वी पठार से अड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पार्शली कौन से जिले में स्थित है? सीधी, इंदौर, भोपाल या मंदसौर। अब ये पार्सली की बात करें तो पार्सली क्या है? पार्सली एक रिजॉर्ट है, रिजॉर्ट, ओके। रिजॉर्ट मतलब जहाँ पे लोग आते हैं, घूमते हैं और कुछ समय अपना रहते हैं, एक टाइप का होटल समझ लो आप, जहाँ पे लोग रहते हैं, रेजिडेंस, और कुछ समय के लिए रहते हैं, चले जाते हैं। तो ये जो पार्सलिया रिजॉर्ट है ये सीधी में है, और सीधी, सीधी में ही क्या है? संजय संजय राष्ट्रीय, संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान है, याद रखना। सीधी में क्या है? संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान, संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान ये सीधी में ही है। इसके पास में ही कौन सा है? पारसली रिजॉर्ट है। और इसके पास में कौन सी नदी है? पारसली रिजॉर्ट के पास में बंसा नदी है। कभी कभी पूछ लिया जाता है इस तरीके का कौन सा, कौन, कौन सी नदी है, तो बंसा नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा मध्य प्रदेश की सीमा का राज्य नहीं है, या निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा मध्य प्रदेश की सीमा का राज्य नहीं है? यहाँ पे ऐसा होता तो कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, गुजरात या राजस्थान। तो आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश की जो सीमा को टच करते हैं वो पांच राज्य करते हैं, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़। एक कौन सा हुआ आपका? छत्तीसगढ़ हो गया और दूसरा महाराष्ट्र हो गया, छत्तीसगढ़ एंड महाराष्ट्र। ओके, मैं ऐसे लिख देती हूँ तो आप समझ जाना, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र, लेकिन कर्नाटक इसकी सीमा को नहीं छूता है, तो इसका करेक्ट आंसर ये हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चमड़े के खिलौने का जीआई टैग, ओके, जीआई टैग जिसको भौगोलिक सूचक बोलते हैं, भौगोलिक सूचक जीआई टैग, जीआई टैग किस, किस जिले को मिला है? ठीक है, चमड़े के में तो इंदौर को मिला है, याद रखना किसको मिला है? इंदौर को मिला है चमड़े के खिलौने के लिए। अब आपको याद रखना चाहिए कि यहाँ पे जो अभी जो पोहा है, टीकम, यहाँ इंदौर के जो पोहा है, पोहा, पोहा उसको ही, उसको भी जीआई टैग मिलने वाला है, पर अभी मिला नहीं है। लेकिन किसको मिला है? एक तो इंदौर को मिला है, इंदौर में किसको मिला है? चमड़े के खिलौने को मिला है। एक मध्य प्रदेश के झाबुआ, ओके, झाबुआ के, झाबुआ के जो कड़कनाथ मुर्गा है, कौन सा? कड़कनाथ मुर्गा, उसके, उसको जीआई टैग मिला है। और मध्य प्रदेश की जो चंदेरी की साड़ी है, चंदेरी, चंदेरी फैब्रिक, चंदेरी फैब्रिक को क्या मिला है? जीआई टैग मिला हुआ है। तो ये अपने आप में फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रीवा पन्ना मध्यवर्ती, रीवा पन्ना का मध्यवर्ती जो पहाड़ी इलाके के कौन कौन से क्षेत्र हैं? रीवा पन्ना के मध्यवर्ती पहाड़ी इलाके के दक्षिण पश्चिम, उत्तर पश्चिम, दक्षिण पूर्वी या उत्तर पूर्वी। तो इसका करेक्ट आंसर है उत्तर पूर्वी है। मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र अवंती महाजनपद से जुड़ा हुआ है? तो मालवा, बुंदेलखंड, बघेलखंड या इनमें से कोई नहीं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया गया था कि जो अवंती राजा थे उनके नाम पर ही उज्जैन को क्या अवंतीपुरी के नाम से जाना जाता है। और इसमें कितनी जन महाजनपद हुआ करती हैं? सोलह। तो सोलह में से मालवा उसी में ही आता है, तो इसका करेक्ट आंसर अ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ग्रीष्मकालीन के दौर दौरान 1948 से 1956 तक मध्य भारत की राजधानी का नाम बताइए। भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर, इंदौर। तो याद रखना इसका करेक्ट आंसर है इंदौर। इंदौर कैसी राजधानी थी? ग्रीष्मकालीन, यानी जब गर्मी हुआ करती, कौन सा समय था? 1948 से 1956 के बीच में ये दोनों राजधानी रही थी।
ग्रीष्मकालीन कौन सी थी? इंदौर थी। उसके बाद जो शीतकालीन पूछ लिया जाए, शीतकालीन शीतकालीन कौन सी है? शीतकालीन ग्वालियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। होशंगाबाद जिले में स्थित पर्वत श्रृंखला का नाम बताइए। बिंद, अरावली, सतपुड़ा या मैकल। जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि ये कौन सी श्रेणी के अंतर्गत आती हैं, होशंगाबाद में जो भी चोटियां हैं तो वो सतपुड़ा सतपुड़ा श्रेणी के अंतर्गत आती हैं महादेव पर्वत पे। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है सतपुड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नीमच जिला किस अन्य राज्य की सीमा को स्पर्श करता है? राजस्थान की, महाराष्ट्र की, उत्तर प्रदेश की या छत्तीसगढ़ की? जो नीमच जिला है वो किसकी, उसको सीमा को टच करता है। तो इसका पहला आंसर देख लेते हैं, सॉरी, तो यहाँ पर अगर एक और चीज़ की बताना भूल गई, जैसे कि अरावली पर्वत है, ये मध्य प्रदेश का सबसे पुराना पर्वत है अरावली पर्वत। और अरावली पर्वत की जो सबसे जो ऊंची चोटी है वो कौन सी है, उसका नाम भी पूछ लिया जाता है, गुरु शिखर। ओके, गुरु शिखर, गुरु शिखर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नीमच जिला किस अन्य राज्य की सीमा को स्पर्श करता है? तो नीमच जिला राजस्थान की सीमा को स्पर्श करता है, इसका करेक्ट आंसर है। तो नीमच जिला जो उत्तर पश्चिम में, पश्चिम, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, पश्चिम और उत्तर से, पश्चिम उत्तर, सॉरी पश्चिम उत्तर से किसकी सीमा को टच करता है? राजस्थान की सीमा को टच करता है। और प्रारंभ में ये अगर नीमच की बात की जाए तो जो मध्य प्रदेश उसे मंदसौर से अलग हुआ था। किससे अलग हुआ था? मंदसौर से, यानी कि मंदसौर का हिस्सा था, मंदसौर से अलग हुआ था। कब अलग हुआ था? 1998 में ये अलग हुआ था। तो क्वेश्चन पूछ भी लिया जाता है इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इसमें एक और इसकी बात देख लें, अगर नीमच की बात देखें तो जो सीआरपी अंग्रेजों के टाइम पे भी यहाँ छावनियाँ बना करती थी, और जो सीआरपीएफ है, सीआरपीएफ का जो हिस्सा है वो भी यहीं पे है नीमच में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़वानी के उत्तर की ओर स्थित जिले का नाम बताइए। तो बड़वानी में जो उत्तर की ओर स्थित जिला है उसका नाम पूछा गया है, तो धार, अलीराजपुर, इंदौर या खंडवा। तो इसका करेक्ट आंसर है धार। तो मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे कि जो बड़वानी की बात करें तो बड़वानी की जो दक्षिण है, बड़वानी का जो दक्षिण है, दक्षिण में कौन आता है? बड़वानी की जो दक्षिण की इसकी सीमा अड़ी हुई है वो महाराष्ट्र से अड़ी हुई है, ठीक है। और उसके बाद अगर दक्षिण के बाद बात करें तो दक्षिण के बाद आता है आपका पश्चिम। ओके, तो दक्षिण में कौन आता है? दक्षिण में आता है महाराष्ट्र, और पश्चिम में कौन आता है? पश्चिम में आता है आपका गुजरात। ओके, उसके बाद इसकी जो सीमा अड़ी हुई होती है, यहाँ से लगी हुई होती है, वो किसमें लगी होती है? जिले से, यानी कि जिला खंडवा से। खंडवा से कौन से जिले से लगी होती है? खंडवा से। तो पश्चिम दक्षिण से हो गई, पश्चिम से हो गई, और जो पूर्व से है वो किस किसकी है? जिला खंडवा की है। इसके बाद अगर उत्तर की बात की जाए तो उत्तर से धार जिला अटैच है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, माफ करना कोई आ गया था इस वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
एक भूवैज्ञानिक दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश का पुराना भूभाग कौन सा है? गोंडवाना, दक्षिण पश्चिमी, पूर्वी भूभाग या बुंदेलखंड? तो इसका करेक्ट आंसर है गोंडवाना भूभाग। गोंडवाना की बहुत ज़्यादा हिस्ट्री है, यानी कि आप देखा जाए तो इसको भौगोलिक दृष्टिकोण से भी इसकी बहुत हिस्ट्री है और हम वैसे भी हिस्ट्री के तौर पे देखा जाए भारत की हिस्ट्री से तो इसके काफ़ी अपने आप में प्रगैतिहासिक इसका क्षेत्र रहा है। यानी कि आप देखना चाहो तो जैसे कि जो वैज्ञानिक थे उन्होंने क्या माना था कि दो द्वीप थे, दो लैंड थे, ठीक है। तो एक लैंड था गोंडवाना और दूसरा लैंड कौन सा था? लॉरेशिया, लॉरेशिया, लॉरेशिया लैंड। दो लैंड थे इन, यानी कि पृथ्वी पर जब शुरुआत हुई थी। तो बाकी के जो गोंडवाना जो क्षेत्र था यानी कि लैंड था वो टूट गया। तो उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप वगैरह ये इससे अलग हो गए और कुछ हिस्सा कहाँ पर आ गया जो इंडिया का इससे अड़ गया है कुछ हिस्सा। तो इस तरीके से वैज्ञानिक दृष्टिकोण से इसके अलग अलग सुझाव दिए गए हैं। तो अलग तरीके की इनकी स्टोरी है तो वो बहुत बड़ी है, जैसे कि आप देख सकते हो अलग अलग किताबों में कुछ ना कुछ इनका डिफरेंस मिल जाएगा, लेकिन इसका आंसर कौन सा था? गोंडवाना भूमि, यानी कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से माना जाता है तो गोंडवाना भूमि को माना जाता है, ठीक है। जो मानते थे कि अपने जो पहला जो मानव था उसकी उत्पत्ति के मानव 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 की जो उत्पत्ति थी वो यहीं पे मिली थी, गोंडवाना भूमि पर ही मिली थी जो भारत में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश की किस पहाड़ी को सतपुड़ा की रानी कहा गया है? जबलपुर को, पचमढ़ी को, अमरकंटक को या बड़वानी को? तो इसका करेक्ट आंसर है पचमढ़ी को, क्योंकि हिल स्टेशन है और इसे क्या कहा गया है? सतपुड़ा की रानी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश के किस जिले को दक्षिण का द्वार कहा गया है? ओके, तो ये क्वेश्चन बहुत तरीके से पूछा जाता है, जैसे दक्षिण का द्वार पूछ ले या फिर क्या पूछ ले, gate sorry gateway gateway to south south, okay, gateway to south India पूछ लिया जाए तो इसका आंसर मतलब इस तरीके से पूछ लिया जाता है। या ढक्कन का आ, पूछ लिया जाए, जैसे ढक्कन का दरवाज़ा किसको कहा जाता है, तो ये क्वेश्चन कैसे भी पूछ लिया जाता है, ढक्कन का दरवाज़ा, ढक्कन का दरवाज़ा, ओके, दरवाज़ा किसको कहा जाता है, तो ये मतलब इस तरीके से ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है बुरहानपुर। बुरहानपुर का भी अपने आप में एक इतिहास है। तो यहाँ माना जाता था मुगल राजाओं का राज्य था, उन्होंने इस तरीके के जो किले वगैरह बनवाए थे और ये अपने आप में सबसे ऊंचा क्षेत्र है जहाँ पे जो किला बना हुआ है बुरहानपुर का। तो जो असीरगढ़ का किला है, असीरगढ़ का किला है जो यहीं पर है, ठीक है। और ये खंडवा, जो खंडवा जिला आता है वो भी इससे अड़ा हुआ है, खंडवा, ओके, खंडवा जो जिला आता है वो भी इससे अड़ा हुआ है। यानी कि ये तो शायद 22 किलोमीटर की दूरी पे है, जैसे कभी आ, अगर आप घूमने गए हो तो आपको पता हो। और पूछ लिया जाता है जो ताप्ती नदी है वो भी कहाँ पर है, यहीं पर है, तो इसके किनारे ही ये बसा हुआ है और इसके अलग अलग नाम से पूछ लिया जाता है। अगर हम सागर की, इसकी सागर की बात करें तो यहाँ ये बड़े रेलवे जंक्शन के लिए प्रसिद्ध है, मतलब रेलवे जंक्शन है यहाँ पर, जे, जे, जैसे कि बीना हुआ, बीना में है इसका रेलवे जंक्शन, बीना में। दमोह की बात करें तो दमोह को पीतल नगरी के नाम से बोला जाता है, सॉरी पीतल नगरी के नाम से, पीतल नगरी के नाम से इसको बोल जाना जाता है दमोह को। और छतरपुर के बारे में आप जानते ही हो, ये कैसा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक है वो छतर छतरपुर में ही है, जो उस स्थान का नाम क्या है, खजुराहो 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 जो अपने आप में बहुत फेमस है और सभी लोग जानते हैं। इंटरनेशनल जो पर्यटन है वो यहीं पर है। तो आप देख सकते हो मध्य प्रदेश का ये बहुत इंपॉर्टेंट है और जितनी भी जो इंटरनेशनल मीटिंग वगैरह भी होती हैं तो ये खजुराहो में ही समिट वगैरह कराई जाती हैं, तो यहीं पर ही कराई जाती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है बुरहानपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी लास्ट है, मध्य प्रदेश की निम्नलिखित में से कौन सी घाटी भ्रंश घाटी नहीं है पूछा गया है, ठीक है। सोन, नर्मदा, चंबल या ताप्ती। तो इसका करेक्ट आंसर है ताप, ताप्ती नदी, चंबल नदी, सॉरी इसका करेक्ट आंसर क्या है, चंबल नदी। सोन बनाती है, नर्मदा बनाती है, ताप्ती, ये सभी भ्रंश बनाती हैं। भ्रंश, भ्रंश का मतलब क्या होता है, वो नदी किस प्रकार की होती है, जो घाटी लंबी होगी, सकरी होगी, ओके, और कैसी होगी, गहरी। इस प्रकार की जो नदी होंगी वो क्या बनाती हैं, उन उसको मतलब भ्रंश घाटी होती हैं, यानी कि सकरी हो, भ्रंश का मतलब ये होता है कैसे लंबी, सकरी और गहरी। और इसके बारे में बस यही है। तो ये तीनों बनाती हैं केवल।